हेलो दोस्तों दोस्तों आज की वीडियो में हम आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट Questions लाए हैं जो करंट अफेयर्स से रिलेटेड हैं सेवेंथ अगस्त। जी हाँ दोस्तों, याद रखें कि करंट अफेयर्स आपके आने वाले एग्जाम का बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन रहने वाला है, तो वीडियो को एंड तक देखते रहें। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन जरूर प्रेस करें। वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ शेयर ज़रूर करें। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की ये वीडियो। आज के पहले क्वेश्चन देखते हैं, who has been appointed as the new managing director of LIC। आपको बताना है लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन के नए मैनेजिंग डायरेक्टर किसको अपॉइंट किया गया है। ऑप्शंस हैं देवेंद्र कुमार, मिनी आईपे, कुणाल जलवाला या फिर सुजीत कोंगा। इसका सही आंसर रहेगा मिनी आईपे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what amount has been approved by the World Bank for the rehabilitation and improvement project DRIP two. आपको बताना है rehabilitation and development project phase second के लिए वर्ल्ड बैंक ने कितना अमाउंट अप्रूव किया है। ऑप्शन है आपके पास USD 250 million dollars या फिर 300 मिलियन डॉलर्स, 440 मिलियन डॉलर्स या फिर 500 मिलियन डॉलर्स। इसका सही आंसर रहेगा 250 मिलियन डॉलर्स। दोस्तों यहाँ पर आपको ये याद रखना होगा कि इस प्रोजेक्ट के तहत जो इंडिया में डैम्स हैं उनकी सेफ्टी के लिए, उनकी इम्प्रूवमेंट के लिए वर्ल्ड बैंक ने ये अमाउंट अप्रूव किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, doctor Jagdish Bhagwati and doctor C Rangarajan have been conferred with the inaugural Professor C R Rao Centenary Gold Medal CGM by which of the following. आपको बताना है आपको बताना है डॉक्टर जगदीश भगवती और डॉक्टर सी रंगराजन को इनमें से professor C R Rao centenary gold medal किसकी तरफ से मिला है। ऑप्शन है आपके पास ties trust, W T O, I M F या फिर डब्ल्यू एच ओ। इसका सही आंसर रहेगा टाइज ट्रस्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when is Hiroshima day observed. आपको बताना है हिरोशिमा डे कब मनाया जाता है। ऑप्शंस हैं अगस्त टू, अगस्त फोर, अगस्त सिक्स या फिर अगस्त एट को। इसका सही आंसर है अगस्त सिक्स को मनाया जाता है हिरोशिमा डे। दोस्तों आपको याद रखना होगा कि 1945 में अगस्त सिक्स को हिरोशिमा, जो कि जापान का एक शहर है, इस पर एटॉमिक बम गिराया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Lovlina Borgohain has won the bronze medal in Tokyo Olympics for India in which category. आपको बताना है इनमें से लवलीना ने इंडिया के लिए ब्रॉन्ज मेडल जीता किस कैटेगरी में। ऑप्शंस हैं टेनिस, बॉक्सिंग, लॉन्ग जंप या फिर वेट लिफ्टिंग।
इसका जो सही आंसर है वो रहेगा पार्ट बी, बॉक्सिंग। दोस्तों याद रखें कि यहाँ पर लवलीना ने 69 केजी में इंडिया के लिए ब्रॉन्ज मेडल जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Indian hockey team defeated which country's hockey team to win bronze medal at Tokyo Olympics 2020। आपको बताना है इंडियन हॉकी टीम ने किस मुल्क की टीम को हरा कर ब्रॉन्ज मेडल जीता टोक्यो ओलंपिक्स में। ऑप्शंस हैं रशिया, जर्मनी, यूके या फिर पाकिस्तान। इसका सही आंसर रहेगा पार्ट बी, जर्मनी को हराकर इंडिया ने टोक्यो ओलंपिक्स में ब्रॉन्ज मेडल जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Chinese army and Indian army established hotlines. Indian army has established the hotline in which state. आपको बताना है चाइनीज़ आर्मी और इंडियन आर्मी ने हॉटलाइन्स बनाए हैं। आपको बताना है इंडियन आर्मी ने किस स्टेट में अपनी हॉटलाइन बनाई। ऑप्शंस हैं लद्दाख, सिक्किम, आसाम या फिर मिजोरम। इसका सही आंसर रहेगा सिक्किम। दोस्तों याद रखें कि इंडिया ने कोंगरा पास में, जो कि सिक्किम में आता है, वहाँ पर अपनी हॉटलाइन बनाई और इसी तरह चाइनीज़ आर्मी ने खाम्बला जोंग में अपना हॉटलाइन बनाया। इन हॉटलाइन से अब इंडियन आर्मी और चाइनीज़ आर्मी आपस में बात कर सकते हैं और यहाँ पर वो पीस के लिए कोशिशें कर सकते हैं। तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ मानी जा सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Who won the men's singles tennis gold at the Tokyo Olympics? आपको बताना है टोक्यो ओलंपिक्स में मेंस सिंगल्स का गोल्ड मेडल इनमें से किसने जीता टेनिस में। ऑप्शंस हैं अलेक्जेंडर ज़वेरेव, केरन कचोनोव, केरन जोशी या फिर सुचिता जैन। इसका सही आंसर रहेगा अलेक्जेंडर ज़वेरेव। दोस्तों याद रखें कि उन्होंने रशिया के केरन कचनोव को हराया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which university has been recognised as the district green champion for the academic year 2020-21। आपको बताना साल 2020-21 के लिए इनमें से किस यूनिवर्सिटी को रिकॉग्नाइज किया गया है as district green champion. Options हैं Kashmir university, university of Madras, Chitkara university या फिर जम्मू यूनिवर्सिटी। इसका सही आंसर रहेगा चिटकारा यूनिवर्सिटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which company was fined by European Union of 886.6 million US dollars. आपको बताना है इनमें से किस कंपनी पर यूरोपियन यूनियन ने 886.6 मिलियन यूएस डॉलर्स का फाइन लगाया। ऑप्शंस हैं अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, अलीबाबा या फिर स्नैपडील।
इसका सही आंसर रहेगा Amazon. Next question, which Indian naval ship has become the first Indian navy ship to call at the heritage coastal port of Gopalpur in Odisha? Options हैं विक्रांत, खंजर, विराट या फिर समुद्रा। इसका सही आंसर रहेगा खंजर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country has rolled out the first train for Pune metro coach? आपको बताना है पुणे मेट्रो कोच के लिए इनमें से किस मुल्क ने पहली ट्रेन को रोल आउट किया। ऑप्शंस हैं जापान, इटली, कोरिया या फिर चाइना। इसका सही आंसर रहेगा इटली। दोस्तों यहाँ पर आपको याद रखना है कि इटली जो है यहाँ पर इंडिया को 34 ट्रेन जो है वो सप्लाई करेगा और जिनमें से तीन ट्रेन जो हैं ये इटली में बनेंगी और बाकी जो ट्रेन हैं वो इंडिया में मैन्युफैक्चर होंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Ravi Kumar Dahiya won silver medal for India in Tokyo Olympics in which sports? आपको बताना है कि स्पोर्ट्स में रवि कुमार दहिया ने इंडिया के लिए सिल्वर मेडल जीता टोक्यो ओलंपिक्स में। ऑप्शन हैं रेसलिंग, शूटिंग, वेट लिफ्टिंग या फिर हॉकी। इसका सही आंसर रहेगा रेसलिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the new president of Iran? आपको बताना है ईरान के नए प्रेसिडेंट कौन बने। ऑप्शन है मोहम्मद इब्राहिम हुसैन ईरानी, इब्राहिम रईसी या फिर जावेद करबली। इसका सही आंसर रहेगा इब्राहिम राइसी। तो दोस्तों ये थे आज के कुछ इंपॉर्टेंट Questions. उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और अगर आप डेली वीडियोस, अपडेट्स, नोटिफिकेशंस पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन जरूर प्रेस करें। दोस्तों मिलते हैं कल एक नई वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।